भगवत गीता के ये तीस उपदेश आपको अपनी जिन्दगी में हर जगह पर बहुत काम आएंगे जिन्दगी की हर मुश्किल में आपको राह दिखाएंगे ये दिव्य उपदेश ये बाते जानना समझना आपके लिए बहुत जरूरी है इसलिए इन तीस उपदेशों को आप आखिर तक जरूर सुने पीतागा सबसे पहला उपदेश ये है कि आपके सारे दुखों का कारण किसी को अपना मानना है आप कभी गौर करना आपकी जिन्दगी के सारे दुख सारी तकलीफें सारी चिंताएं वहीं से आती है जहां आपका अपना पन होता है कि ये मेरा है, ये मेरा अपना है वहीं से आपकी जिन्दगी में दुख हाना शुरू हो जाते है एक व्यक्ती के पास एक बहुत बड़ा महल था उसने जिन्दगी भर की सारी संपत्ती लगा कर उस महल को बनाया था आस पास के शहरों के कई लोग उसके महल को देखने आते थे कई बड़े-बड़े सेट उसके महल को खरीदने की कोशिश करते थे पर वो महल उसका एहनकार था उसकी जीने की वज़ए था उसका उस महल में बहुत मोहु था एक दिन उसके महल में आग लग गई गर को आग में जलता हुआ देखकर उसे इतना दुख हुआ उसने कहा अगर ये महल नहीं रहेगा तो मैं भी जिन्दा नहीं रहूंगा अगर मेरा महल ही जल रहा है तो मैं जी के क्या करूंगा वो भी उसी आग में छलांग लगाने की कोशिश करने लगा तो किसी ने उसे रो का हो चुका है तो उसकी सारी चिंता खतम हो गई जैसे और लोग उस जलते हुए महल को देखकर तमाशा देख रहे थे वैसे ये भी घड़ा हो गया इतनी ही देर में उसका बेटा आया वो अपने बेटे को देखकर बहुत प्रसंद हुआ उसे आशिरवात देने लगा कि तेर किताजी मैं इस महल के सौदे के लिए बात तो करने गया था और सौदा अभी पका हुआ नहीं है जब उसके पिता ने ये सुना कि अभी इस महल का सौदा हुआ नहीं है तो फर फूट फूट के रूने लगा फिर अपनी च्छाटी पीटने लगा महल वही है इंसान वही हänder ऐसे ही जिन्दगी में जब किसी जगए को, किसी इंसान को, किसी रिष्टे को, किसी काम को हम अपना मान लेते हैं, मेरा मान लेते हैं, तो वहीं से ही सारे दुखों की शुरुआत होती है, वहीं से हर तकलीफ की शुरुआत होती है तो श्रीमत भगवत गीता का पहला उपदेश यही है कि आप जैसे ही किसी को अपनी जिन्दगी जीने की वजह मान लेते हो कि इसके बिनातों में जी ही नहीं सकता तो वो चीज, वो इंसान, वो काम आपको बहुत दुख देता है गीता का दूसरा उपदेश यह है अगर आपने अच्छे करम किये हैं तो जाने अन जाने किसी मुश्किल वक्त में आपको वो आपके अच्छे करम उस मुश्किल वक्त से बचा लेंगे अगर आपने गलत करम किये हैं, पाप किया है तो उसकी सजावी आपको जरूर मिलेगी वो इनसान कितना ही छुकर करम करे चाहे वो कितना ही चालाकी से करम करे लेकिन कहते हैं कि उस परमात्मा के इश्वर के चारो तरफ कैमरे लगे हुए हैं हमारे एक एक करम पर वो प्रकर्ती वो परमात्मा अपनी दृष्टी बनाए रखते हैं हमारे एक-एक करम का हसाब होता है एक गाउं में दो मित्र रहते थे उन दोनोंने विचार किया कि इस गाउं में हम धन नहीं कमा पा रहे हैं वो दोनों धन कमाने के लिए शहर में चले गए कुछ वर्ष वहां रहकर उन्होंने काफी धन कमाया फिर सोचा कि अब हम अपने घर वापस चलते हैं परियाप्त मात्रा में हमने धन कमा लिया है उस समय पे यातायात की इतनी सुविधाय नहीं होती थी वो अपने बैलों पर ही यात्रा कर रहे थे चलते-चलते मार्ग में रात हो गई तो उन्होंने विचार किया आज रात हम यहीं विश्राम करते हैं एक मित्र ने कहा कि मैं यहाँ पर रहकर घन की रक्षा करता हूँ तुम बाजार जाकर भोजन की विवस्था कर लो जब वो मित्र बाजार गया तो उसके मन में पाप आ गया उसने कहा इतना पैसा हमने कमाया है अगर में इसको यही जंगल में मार दूँ तो सारा पैसा मेरा हो जाएगा नहीं तो मुझे इसका आदा धन इसको देना पड़ेगा मन में ये घोट आने पर उसने अपने मित्र के खाने में जहर मिला दिया और जब वो खाना लेकर के अपने मित्र के पास गया उसका मित्र वो जहरवाला खाना खाकर वहीं पर उसकी मृत्ति हो गई वो व्यक्ति सारा धन लेकरके अपने घर वापस आ गया फिर उसके घर में एक फुत्र ने जनम लिया जब उसका बेटा पैदा हुआ तो वो बहुत बीमार रहता था उसने अपने जीवन में जो कुछ भी धन कमाया था उसका वो सारा धन अपने बेटे के इलाज में घतम हो गया बेटा बड़ा होता गया और इसका धन नश्ट होता गया जब उसका बेटा थोड़ा बड़ा हो गया तो उसके पिता ने पूछा कि बेटा तु इतना बिमार क्यों रहता है तू ठीक कियो नहीं होता मैंने अपने जिंदगी का सब कुछ तुछ पे लगा दिया पर फिर भी तेरी तब्यन ठीक नहीं रहती तो उसके बेटे ने बोला कौन सा बेटा और कौन सा पिता मैं तेरा वही मित्र हूँ जिसको तुने जंगल में जहर देके मार दिया था लेकिन मैं अपना वही हिसाब पूरा करने के लिए तेरे पुत्र के रूप में तेरे घर में आया हूँ अब मेरा तेरा हिसाब बराबर और मेरा जीवन अब यहीं समाप्थ होता है तो कीता का अपदेश हमें यहीं सिखाता है कोई अपने आपको कितना भी चालबाज समझता हो हुश्यार समझता हो लेकिन अगर उसने गलत कर्म किया है चाहे आज नहीं तो कल उसे उसका फल भोग नहीं पड़ेगा कोई भी व्यक्ति अपने किये हुए कर्म से बिना उसको भोगे कभी छूट नहीं सकता गीता का तिसरा अपदेश यह है कि आज में जीओ कल की चिंता करना छोड़ दो जो भी व्यक्ति अपने बीते हुए कल या अपने आने वाले कल में खोया रहता है वो जिन्दगी में कभी खुश नहीं रह सकता आपको जिन्दगी में खुशी सिर्फ और सिर्फ तब मिल सकती है जब आप वर्तमान में जी सके आज के आनद को जी सके पीते हुए कल का और आने वाले कल का कोई वास्तविक अस्तव नहीं होता वो सरफ आपके बुद्धी और आपके विचारों में होता है उसकी कोई वास्तविक्ता नहीं होती उसे सरफ आप अपने मन के अंदर और बुद्धी के अंदर जीते हैं लेकिन जिसे आप वास्तविक्ता में जीते हैं वो आपका आज होता है वो आपका चल रहा पल होता है अगर आप अपने मन और बुद्धी को अपने कल में अटका के रखेंगे अपने भूतकाल और भविश्यकाल में अटका के रखेंगे तो याद रखना आप कभी खुश नहीं रह पाएंगे और अगर जिन्दगी में खुश नहीं चाहते हैं तो आज में और इसी पल में चीना सीखें गीता का चौथा हुपदेश यह है कि जो आपके साथ अधर्म करें पाप करें, गलक करें उसे दंड जरूर देना चाहिए अगर आप उसे सहते हैं तो वो आपके साथ और गलक करता है अगर आप उसे सहते हैं तो उसके पाप में आप भी भागिदार हो जाएंगे अरजुन श्री कृष्ण से कहने लगा कि जिन से मैं युद्ध करने जा रहा हूँ ये सब मेरे भाई हैं मेरे गुरुजन हैं मैं इनके सामने कैसे हतियार उठाऊं इनको कैसे मारूं तो भागवान श्री कृष्ण ने अरजुन से कहा कि जिने तु अपना मांता है वो सब अधर्मी हैं वो पाप के बक्ष में खड़े हैं और अगर तु इनका वद्ध नहीं करेगा युद्ध नहीं करेगा तो समाज में और भी पाप बढ़ेगा क्योंकि जब कोई ऐसे पापियों को नहीं रोकता है तो ये और भी जादा पाप करते हैं ऐसे ही जब आपके साथ कोई गलत करता है आपको चोट पहुचाता है दुख पहुचाता है और आपको चोट चोट सहते रहते हैं तो उससे सामने वाले को बल मिलने लगता है वो आपको कमजोर समझने लगता है और आपके साथ गलत करने को वो अपना हक समझने लगता है लेकिन जब आप उसके गलत वहवार को उसके अधर्म को रोक लेते हैं उसका विरोध करते हैं तब वो अपनी सीमा में रहना सीख जाता है ये कल्यूग है अगर इस जमाने में आपको खुश रहना है तो आपको अपनी रक्षा खुद ही करनी होगी कोई आपके साथ गलत करे तो उसको कभी नहीं सहना चाहिए बलकि उसका सामना करना चाहिए गीता का पांचवा अपदेश ये है कि किसी से भी हद से जादा मोह कभी मत करना जिसमें भी आप सबसे जादा मोह लगाओगे देखना वो आपको जरूर उलाएगा मोह के वजह से ही आप किसी के पिछे मरते रहते हैं मोह के वजह से ही आपको कई बार अपना अपमान भी सहना पड़ता है और कई लोगों को मोह की वजह से ही अपना अपमान दिखता तक भी नहीं है कि सामने वाला मेरी इज़त तक नहीं कर रहा और मैं उसके पीछे मर रहा हूँ मोह आपकी आँखों पे ऐसी पट्टी लगा देता है कि आपको सच और जुट दिखाई ही नहीं देता आपको किसी इनसान का चेहरा दिखाई ही नहीं देता आप जो देखते हैं जो सुनते हैं उसी पर यकीन कर लेते हैं फिर चाहे आपको कितना ही दर्द मिल रहा हो वास्तविक्ता में रिष्टे दुख नहीं देते, आपका मुह आपको दुख देता है। जिस दिन मुह खतम, उस दिन आपको किसी भी रिष्टे से कोई दुख नहीं मिल सकता, क्योंकि आपको फिर कोई फरक ही नहीं पड़ेगा। गीता का छठा अबदेश यह है कि आप वो मत करो जो सब करते हैं, बल्कि वो करो जो आपके लिए सही है, स्वाधर्मम निधनम श्रेय परधर्मों भयाव है, श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि जो तेरा करतव्य है, जो तेरे लिए सही है, जो तुझे करना चाहिए, अच्छा है कि मैं सन्यासी बन जाओं, तो श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि सन्यासी बनना तेरा कर्म नहीं है, तेरा धर्म नहीं है, वो शत्रिय है, तेरा कर्म और तेरा धर्म यही है कि तु अधर्म का नाश करे, धर्म की रक्षा करे, ऐसे ही हर इंसान का एक अलग आपी मार्ग होता है तो कभी भी उस मार्ग पे मत जाना जहां सारी भीड जा रही हो। गभी भी वो काम मत करो जो धुनिया करती है कि आज कल ये ट्रेंड हो गया है ये फैशन हो गया है सब करते हैं इसलिए हम भी कर रहे हैं। सारी भीड यही काम कर रही है, इसलिए हम भी यही कर रहे हैं, अगर आप वो करोगे जो भीड कर रही है, तो आप भी उसी भीड में कहीं खो जाओगे, लेकिन अगर आप वो करोगे जो आप के लिए सही है, जो आप की प्रतिभा है, तो दुनिया की सारी भीड में भी आप बाहरवाला आपको दोखा नहीं दे सकता क्योंकि उसको आपके बारे में पता ही नहीं है कि आपको चोट कहां पहुचती है लेकिन जो आपका अपना है आपका खास है उससे बहुत गहराई से पता होता है कि इसकी कमजोरी क्या है क्या ऐसा करें जिससे इसको दर्द पहुच सकता है जिससे इसको हम नीचा दिखा सकते हैं इसको चोट पहुचा सकते हैं ये कल्यूग है इसमें बाहरवालों से नहीं जो हमारे अपने हैं उनसे ही सावधान रहना होता है महा भारत का युद्ध दो अलग राजाओं में नहीं हुआ बलकि एक ही परिवार के भाईयों में हुआ था सब आपस में एक ही वंश के लोग थे कितनी बार धुर्योधन ने जहर दे करके भीम को मारना चाहा नचाने कितनी बार धुरियोधन ने पांडवों को जान से मारने की कोशिश की वो उसका पराया नहीं था उसका भाई था सारी लड़ाईयां घर के अंदर ही होती है बाहर कौन लड़ेगा हमसे घर में ही सारे जगड़े होते हैं तो आपको चोट सरफ वही लोग पहुचा सकते हैं जो आपके अपने हैं आपको दोगह सरफ वही लोग दे सकते हैं जो आपके अपने हैं घीता का आटवा उपदेश यह है जो इंसान अपनी रक्षा खुद नहीं कर सकता उसकी रक्षा भगवान भी नहीं कर सकते श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन तू हर काल में मेरा स्मर्ण करते रहना और युद्ध भी करते रहना अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछा कि ये युद्ध तो कुछ दिनों में समाप्त हो जाएगा लेकिन आप कह रहे हैं कि तू हमेशा, तू हमेशा मेरा स्मर्ण करता रहे और युद्ध करते रहना हमेशा युद्ध करने का क्या मतलब है तो श्री कृष्ण ने अरजुन से कहा कि ये जिन्दगी ही रनभूमी है इस जीवन में सुकदुक आते रहेंगे और तुझे उनका डट के मकाबला करना है श्री कृष्ण ने ये नहीं का कि तू चुप करके बैठ जाना और मैं लड़ाई करूँगा बहुत गहराई है गीता के ग्यान में हमारी जीवन की डोर भी संभाल के इश्वर बैठे हैं लेकिन युद्ध हमें ही करना है इश्वर को याद करना है कि हे इश्वर मुझे शक्ती देना मुझे समझ देना मुझे बुद्धी देना ताकि मैं अपनी जिंदगी की सारी लड़ाईयां जीच सकूँ मैं जिंदगी में सही मार्ग पे चल सकूँ लेकिन आपको अपनी लड़ाई भी खुद लड़नी पड़ती है जो लोग ये कहते हैं कि हम कुछ नहीं करेंगे सब वो इश्वर करेगा तो कहते हैं कि आलसी इंसान को देखकर तो भगवान भी घबरा जाता है ये कुछ नहीं करेगा भगवान ने बुद्धी दिये, समझ दिये इश्वर आपको प्रेणा देते हैं, शक्ती देते हैं लेकिन आपको अपनी रक्षा स्वयम ही करनी होगी गीता का नवा उपदेश ये है कि कोई भी ऐसी गंदी आदत खुद को मत लगने देना जो आपकी जिन्दगी बरबाद कर दे कहीं न कहीं महाबारत का ये युद्ध एक जुआ की आदत की वज़े से ही शुरू हुआ था सारा खेल वहीं से शुरू हुआ था एक ऐसी जुआ की लत जहां युद्धिश्टर ने अपने भाईयों को दाओं पर लगा दिया अपनी पत्नी को दाओं पर लगा दिया ऐसा जीतने का नशा कि अपना सब कुछ घमा दिया ऐसे ही हम भी अपनी जिन्दगी में गंदी आदत लगा देते हैं चाहे वो कोई भी हो चाहे वो नशे की हो मुबाईल की हो किसी इंसान की हो कोई गलत काम करने की हो कोई भी गलत आदत जो आपको बरबाद कर सकती है अगर आप उसको नहीं छोड़ोगे तो आपका सब कुछ खतम हो जाएगा इस से पहले कि आपकी आदत आपको खतम करे आप अपनी गलत आदतों को खतम कर दीजिए घीता का दस्वा उपदेश ये है कि आलसी इनसान कभी कुछ हासल नहीं कर सकता अधिकतर लोग सिर्फ योजनाय बनाते रहते हैं कि मुझे बड़ा घर चाहिए, मुझे बड़ी गाड़ी चाहिए मैं दुनिया घूमना चाहता हूँ क्या क्या चाहिए, ये हर कोई सोच लेता है लेकिन उस पे मेहनत करना वो बहुत कम लोग करते हैं क्योंकि चाहना बहुत आसान है लेकिन उसके लिए करम करना वो बहुत मुश्किल है एक अच्छा फिट शरीर हर कोई चाहता है लेकिन उसके लिए व्यायाम करना एक्सरसाइस करना वो आपको ही करना होगा जो इनसान आलसी बनके बैठ जाता है ना उसे अच्छा शरीर मिलता है और ना ही अच्छा जीवन मिलता है तो जिन्दगी में अगर कुछ पाना चाहते हो न आलस चक्तो अपनी जिन्दगी से जरूर दूर कर देना आलस के चलते आपको कुछ मिलने वाला तो नहीं लेकिन जो आपके पास है आप वो भी गवाद होगे गीता का ग्यारवा उपदेश यह है कि जिन्दगी में अगर खुशी चाते हो तो मन की गुलामी का त्याग कर दो कई लोग कहते हैं कि हम करना तो बहुत कुछ चाते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते हैं पता भी सब कुछ है कि क्या करने से हमारी जिन्दगी बहतर हो सकती है क्या चीज है जो हमको नुकसान पहुचा रही है लेकिन फिर भी कुछ कर नहीं पाते हैं समझते सब कुछ हैं, लेकिन समझ कर भी, चाह कर भी कुछ कर नहीं पाते, वो इसलिए होता है, क्योंकि आप अपने मन के गुलाम बन चुके हो, अरे लोग तो अपनी जीब का स्वात तक नहीं छोड़ पाते, फिर कहते हैं कि हम पतले नहीं हो पाते हैं, फिट नहीं हो पाते हैं, सकसिस नहीं मिल रही है, तो कि जो आपको करना चाहिए, आप वो करते नहीं हैं, आपका मन सब कुछ समझ कर भी, आपको वो करने नहीं देता, इसलिए जिन्दगी में अगर आगे बढ़ना है, मन से चलना छोड़ दो, जो आपके लिए सही है, वो आपको करना ही आप जिसके लिए जितना रोगे, वो चीज़ आपसे अतना दूर जाएगी, और जो चीज़ सच में आपकी है, वो कहीं न कहीं से आपके पास जरूर पहुच जाएगी, इसलिए जो आपको जिन्दगी में हासल नहीं हो रहा, यह हासल नहीं हुआ, उसका पच्चतावा करन उसके लिए रोना आप बिलकुल बंद कर दो, गीता का तेरवा उपदेश यह है, कि आप संसार से जितना प्रेम लगाओगे, उतना ही जीवन में दुख और पीड़ा का अनुभाव करोगे, गीता का चौदवा उपदेश यह है, कि जिस इंसान को बात-बात पर क्रोध आत चौता है, उप आतिक मों भgeht जाते हैं, वो मन में भी कुरता रहता है, वो अपने मन में भी दर्द में ही जीता है, तकलीफ में ही जीता है, जादा गुसार करके जादा क्रोध करके, जो भी आपके पासे देखना, आप उसे भी नष्ट कर दोगे, और ऐसे इंसान को शानती तो कभी मिलने वाली नहीं है इसलिए अपनी जिन्दगी में शांती चाहते हो तो बात-बात पर गुसा करना छोड़ देना चाहिए घीता का पंदरवा उपदेश ये है कि चाहे आप किसी की मदद करो या ना करो लेकिन जान भूज कर कभी किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए क्योंकि जब किसी का दिल आपकी वज़े से दुखता है न तो याद रखना आपको भी वो दर्द एक दिन जरूर मिलेगा क्योंकि जब आप किसी का दिल दुखाते हैं तो आपको पता नहीं चलता लेकिन जब कोई आपका दिल दुखाता है तब आपको समझ में आता है कि दिल पर चोट लगने से कितना दर्द होता है इसलिए चाहे आप किसी की मदद करो या ना करो लेकिन किसी का दिल कभी नहीं दुखाना चाहिए गिता का सोलवा उपदेश यह है जो मुश्किल वक्त में जो दुख के समय में आपका साथ दे सिरफ वही आपका अपना है बाकी सब पर आये हैं अपने पन का नाटक करने वाले बहुत लोग होते हैं बड़ी बड़ी बाते करने वाले बहुत लोग होते हैं कि हम आपसे बहुत प्रेम करते हैं कोई भी दुखो कोई भी तकलीफ वो हमें याद करना लोग दुख उठाने की बात करते हैं लोग आनी जाने की बात करते हैं हाथ मिलाना तो ठीक से नहीं जानते और दिल मिलाने की बात करते है जब सच में आपकी सिंदगी में तकलीफ आएगी na तब आपको समझ में आ जाएगा कि आपका साथ देने के लिए कौन खड़ा है क्योंकि उस समय पे सारे लोग भाग जाते हैं क्योंकि लोगों को पता होता है कि ये व्यक्ती हमारे पास आया तो हमसे मदद ही मांगेगा हमको कुछ दे नहीं पाएगा लोग आपसे सरफ तभी रिष्टा रखते हैं कि आप उन्हें कुछ दे सकते हैं आपसे उन्हें कुछ फाइदा हो सकता है लेकिन जब लोगों को ये पता चल जाता है समझ में आ जाता है कि उनको आपसे कोई फाइदा नहीं होने वाला बल्कि उनको आपकी मदद करनी पड़ेगी तो वो आपको दूर से ही देखके भाग जाते है इसलिए जो आपके मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़ा हो जाए सिर्फ वही आपका अपना होता है बाकी इस दुनिया में सब पराए है क्योंकि सिर्फ अपना अपना कह देने से कोई अपना नहीं हो जाता घिता का सत्रवाव पदेश ये है कि जो कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है जो हो रहा है वो भी अच्छे के लिए हो रहा है और जो आने वाले भविश्य में होगा वो भी अच्छे के लिए होगा अला कि ये बहुत गहरी बात है कुछ चीज़े जिन्दगी में ऐसी होती है जो हमें लगता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यूं हुआ मेरे साथ ही होना था ये सब लेकिन जब वो वक्त गुजर जाता है एक दिन हमको समझ आता है कि अगर हमारे साथ ये सब नहीं होता तो आज हम इस मुकाम पर नहीं होते अगर मेरे साथ ये सब नहीं होता वो शायद हमारी जिन्दगी और भी बर्बाद हो सकती थी इसलिए अगर हमको ये समझ में आ जाए कि जिन्दगी में जो कुछ भी हो रहा है वो सब अच्छे के लिए हो रहा है तो हम जीवन में हमेशा खुश रहेंगे गीता का अठारवा उपदेश यह है कि हर काम को समझधारी से करना ही योग होता है योग है करमसु कौश अलम कई लोग काम तो करते हैं लेकिन उन्हें हासल कुछ नहीं होता बहुत लोग कहते हैं कि हम बहुत मेहनत करते हैं तब भी जिन्दगी में सफलता हासल नहीं हो रही बहुत कुछ करने से बहुत मेहनत करने से आपको सफलता नहीं मिलेगी लेकिन सही तरीके से समझ के साथ काम करने से आपको जिन्दगी में सफलता जरूर मिलेगी गीता का 19 वाउप देश यह है कि कभी भी किसी भी चीज़ की अती नहीं करनी चाहिए कोई भी चीज हद से जादा मत करना किसी से प्रेम भी हद से जादा मत करना किसी से नफरत भी हद से जादा मत करना हद से जादा मीठा भी खराब हद से जादा कड़वा भी खराब हद से जादा आराम भी आपको बिमार कर देगा हच से ज़्यादा खाना भी आपको बीमार कर देगा हच से ज़्यादा बुखा रहना भी आपको नुकसान पहुचाएगा और हच से ज़्यादा जागना भी आपको बहुत नुकसान पहुचाएगा तो जीवन को संतुलन के साथ जीना चाहिए जैसे ही आप संतुनन खो देते हैं वैसे ही आपके जीवन में दुरगटना हो जाती है गीता का बीस्वा उपदेश यह है कि जिसे आप सबसे ज़ादा महत्व दोगे वो आपको कभी महत्व नहीं देगा आपने कभी गौर किया कि आपका अपमान कौन लोग करते है आपका अपमान सिर्फ वही लोग करते है जिसे आप सबसे ज़ादा महत्व देते है दूसरों की इज़द करना अच्छी बात है पर दूसरों की अगर बहुत ज़ादा इज़द करोगे तो उनकी नजर में आपके ही इसद खत्म हो जाती है इसलिए किसी को भी कभी भी अपना सब कुछ नहीं बनाना चाहिए कि तुम ही मेरे सब कुछ हो जैसे ही आप किसी को सब कुछ बना लेते हैं अपना तो आप उसके लिए कुछ भी नहीं रह जाते इसलिए लोगों को इज़त उतनी ही देनी चाहिए जितना वो हजम कर सकें हज से जादा इज़त देना आपकी ही बेज़ती करवा सकता है गीता का बाविस्वा उपदेश यह है कि किसी पर भी आँख बंद करके भरोसा मत करना जैसे महाबारत की कथा में दुर्योधन ने कितनी बार शैंत्र करके पांडवों को मारने की कोशिश की आग में जलाने की कोशिश की और वो धरम पे चलने वाले लोग बार बार उसकी बातों में आ जाते थे ये बात और है कि इश्वर उनकी रक्षा कर रहे थे पर जिसे वो अपना भाई समझ रहे थे जिसे वो अपना सगा समझ रहे थे जिस पे वो भरोसा कर रहे थे वही उनकी मृत्यू करवाना चाहता था इसलिए भरोसा करते समय अपनी आखे जरूर खुली रखना गीता का तेविस्वा अबदेश यह है जिसके साथ सत्य और इश्वर की शक्ती है चाहे सारी दुनिया उसके खिलाफ हो जाए लेकिन अंत में जीत उसी की होती है श्रीमत भगवत गीता में अठारा द्याय है साथ सो श्लोक है गीता का आखरी श्लोक है यत्र योगेश्वरह कृष्णो यत्र पार्थो धनुड़दर तत्र श्रीर विजयोर भूतिर दुरवानी तिर्मतिर्मम धरतराष्ट बार-बार संजे से पूशता था कि बताओ युद्ध में कौन जीत रहा है कौन हार रहा है क्योंकि उसे विश्वास था कि महा पराक्रमी भिश्म पितामा मेरे पक्ष में है गुरू द्रोनाचार्य वो मेरे पक्ष में है करण मेरे पक्ष में है तो हमें कौन हरा सकता है लेकिन संजे ने धृतराष्ट से कहा कि जहाँ पर इश्वर है जहां पर सत्य है हमेशा वही जीतता है चाहे आपके पास कितनी भी शक्ति क्यों न हो लेकिन सत्य और इश्वर जिसके साथ खड़े हो जाए उसे दुनिया में कोई भी नहीं हरा सकता भीता का 24 वा उपदेश है कि जीवन में लड़ाई जगड़े से बचना चाहिए लेकिन जब बात आपके चरित्र, सम्मान और अधिकार की हो तो लड़ना भी चाहिए अरजुन भी महावारत का युद्ध करना नहीं चाहता था क्योंकि सामने उसके अपने खड़े थे लेकिन श्री कृष्ण ने उसे उपदेश दिया कि यहाँ पर बात लड़ाई की नहीं है तेरे सम्मान की है तेरे चरित्र की है तेरे अधिकार की है जो दुरौपदी के साथ कौरों ने भरी सभा में अपमान किया उसे नगन करने की कोशिश की कितना बड़ा अधर्म किया वो तुमें कभी नहीं सहना चाहिए इसलिए बात जब आपके चरित्र पे आजाए आपके सम्मान पे आजाए तो चाहे वो अपना ही क्यों नहो आपको उसके साथ जरूर लड़ना चाहिए गीता का 25 वा उपदेश ये है चाहे कितना भी बुरा वक्त आजाए लेकिन जो इनसान जिन्दगी में हिम्मत नहीं हारता वो सब कुछ हासिल कर सकता है जब पांडव लोग जुए में सब कुछ हार गए उनको 12 साल के लिए वनवास मिला और एक साल के लिए अग्यातवास मिला वो बिक्षा करके अपनी जिन्दगी को पालते थे जंगलों में भटकते रहते थे भायानक जानवरों के बीच लेकिन इतना मुश्किल वक्त जेलने के बाद भी आखरे में विजय उन्हीं की हुई क्योंकि उन्होंने अपने अंदर में कभी हिम्मत नहीं खोई थी ऐसे ही आपकी जिन्दगी में कितना ही मुश्किल वक्त क्यों ना आ जाए लेकिन आपके अंदर अगर हिम्मत है तो जीत आपकी ही होगी गीता का चब्विस्वा उपदेश यह है यह जो किसी और का है उस पर कभी अधिकार मत जमाना कभी कब्जा मत जमाना जब शकुनी ने शडिंतर करके पांडवों को हसनापुर से अलग करवा दिया एक खांडव प्रस्त का राज़ दे दिया जहांकि भूमी भी बंजर थी जहां कुछ नहीं हो सकता था लेकिन पांडवों ने उस शहर को इतना सुंधर बनाया इतना वैभाव शाली बनाया कि हसनापुर भी उसके आगे फीका लगने लगा और उनके उस वैभाव को देखके सुख को देखके दुर्योधन अंदर ही अंदर जलता था उसने कई बैमानिया करके शडंतर करके उनका वो खांडव प्रस्त भी उनसे चीन लिया जो चीज उसकी नहीं थी उस पर कबचा किया तो उसका आखिर में परिणाम यहीं हुआ कि जो चीज उसके पास थी वो भी उसके पास नहीं रही इसलिए जो आपका नहीं है कभी उस पर अधिकार नहीं जमाना चाहिए गिता का 27 वा उपदेश यह है कि वही इनसान जंदगी में सफल माना जाएगा जो अंदर से हमेशा खुश रहता है बाहर से तो सब खुश दिखाई देते हैं लेकिन अंदर से इनसान अशांती से भरा रहता है बहुत वैसा कमा लिया कामया भी हासिल कर ली लेकिन वो कामया भी असली नहीं है असली कामया भी तब मानी जाएगी जब आपका मन खुश रहता हो गीता का 28 वापदेश यह है कि आप जैसा अनखाओगे वैसा ही आपका मन और आपकी बुद्धी होगी आप वैसा ही कर्म करोगे वैसा ही आश्रण करोगे सात्विक अनखाओगे तो आपका मन भी सात्विक होगा सात्विक वहवार भी करोगे सोच भी आपकी अच्छी होगी तमोगुणी और रजोगुणी आहार करोगे तो आपकी बुद्धी भी वैसी होगी आप काम भी वैसे करोगे श्री कृष्ण ने भगवत गिता में सात्विक राजसी और तामसी इन तीनों अहरों का विस्तार से वर्नन किया है कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं घाना चाहिए पर सार यही है जो मनुष्य सात्विक ता से भोजन करता है उसे जियुन में शांती और सुख जरूर मिलते हैं गिता का 39 वा उबदेश यह है कि बुरा इंसान कभी अपनी बुराई नहीं छोड़ेगा चाहे आप उसके साथ कितना भी अच्छा चलो वो आपको तकलीफ देगा ही देगा इसलिए जो जैसा है आप उसके साथ वैसा ही वहवार करो बुरे इंसान के साथ आप कितना भी अच्छा बन जाओ वो कभी अच्छा नहीं बनने वाला दुर्योधन जंगल में पांडवों को मारने के लिए गया था लेकिन वहाँ पर भीलों ने दुर्योधन को पकड़ दिया उसका मित्र करण भी उसे छोड़ कर भाग गया वो भील दुर्योधन को मार देना चाहते थे लेकिन युदिष्टर अपने भाई की रक्षा करने के लिए वहाँ पहुँच गया उसके जीवन की रक्षा की लेकिन उसके बाद भी वो हमेशा पांडवों का नुकसान ही करता रहा इसलिए अगर कोई इंसान बुरा है उसके साथ आप जादा अच्छा बनने की कोशिश मत करो जो जैसा है आप उसके साथ वैसा ही वहवार करो गीता का तीसवा अपदेश्य है कि जो इंसान अपने कामों को समय से खत्म नहीं करता समय की कदर नहीं करता उसकी जिन्दगी का सारा समय व्यर्थ में ही समाप्त हो जाता है क्योंकि समय ही आपका जीवन है अगर आप समय को व्यर्थ ही नश्ट करते रहेंगे व्यर्थ के कामों में गवा देंगे तो आपको जीवन में कुछ भी हासल नहीं होगा अगर कुछ जिन्दगी में पाना चाहते हो तो समय की कदर जरूर करना जो भी व्यक्ति गीता के इन तीस उब्देशों को रोज सुनेगा, समझेगा तो जिन्दगी की कितनी भी मुश्किल से मुश्किल घड़ी क्यों ना आ जाए उसे ऐसे मुश्किल समय में भी रास्ता जरूर मिल जाएगा